कोई कोई सब्जेक्ट होता है ना जो बहुत टफ लगता है आपको आपको नहीं समझ में आता। मगर एक दिन अचानक से एक ऐसे टीचर मिल जाते हैं जो उसी सब्जेक्ट को इतनी आसानी से पढ़ा देते हैं कि आपको जो चीजें सालों से समझ नहीं आ रही थी वो तुरंत आ जाती हैं, है ना? मेरे साथ तो ऐसा बहुत हुआ है। और मैं ये बात आपसे इसलिए कर रहा हूं क्योंकि आज की बुक समरी जो है वो स्टॉक investing के बारे में है। ये सब्जेक्ट शायद हम में से बहुतों के लिए टीडियस रहा हो, बड़ा कठिन लगता हो, लेकिन आज की इस बुक समरी को पढ़ने और सुनने के बाद आप ये बात नहीं कहेंगे, ये मेरा वादा है। आज की बुक समरी है one up on wall street, जिसे लिखा है Peter Lynch और जॉन रॉथचाइल्ड ने। One up on Wall Street उन लोगों के लिए एक अहम बुक समरी होगी जो stock market में invest करना चाहते हैं। Peter Lynch ने इस बुक में अपने एक्सपीरियंस से शेयर किए हैं और साथ ही stock market में सक्सेसफुल होने के लिए अपने रीडर्स को कुछ नहीं बहुत सारे वैल्यूएबल टिप्स और सजेशंस भी दिए हैं और इतनी आसानी से investing की प्रोसेस को समझाया है कि ये टॉपिक, ये सब्जेक्ट बहुत ही इजी बन पड़ा है। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की book summary one up on Wall Street. क्या आपको stock market किसी गैम्बलिंग बिजनेस की तरह लगता है? क्या आप stock market में यह सोचकर invest करने से डरते हैं कि इसमें बड़ा रिस्क है? ये समरी पढ़िए और खुद पता लगाइए कि क्यों हमें stock market में पैसा invest करना चाहिए। ये जरूरी नहीं है कि आपका फाइनेंस का बैकग्राउंड हो तभी आपको ये समरी पढ़नी चाहिए या stock market में invest करना चाहिए। stock market में कोई भी नौसिखिया आदमी या आम आदमी किसी भी एक्सपर्ट से कम नहीं है। कई बार तो वो एक्सपर्ट से बढ़कर साबित होते हैं। Peter Lynch दुनिया के best performing mutual fund manager हैं। लिंच आपको अपनी स्ट्रेटजी बताएंगे और कुछ सजेशन और टिप्स भी देंगे कि कब और किन कंपनीज में आपको पैसा invest करना चाहिए। इस समरी में पर्सनल एक्सपीरियंसेस और कई एग्जाम्पल्स दिए गए हैं जो आपको investment बिजनेस के और करीब ले आएगी और आपको मोटिवेट करेगी कि आप भी invest करना स्टार्ट करते हैं। तो आइए इस लर्निंग जर्नी की शुरुआत करते हैं इस पहले चैप्टर से, the making of a stock picker. अक्सर लोग स्टॉक में पैसा लगाने से पहले सौ बार सोचते हैं। जिन लोगों का कोई फाइनेंशियल बैकग्राउंड नहीं होता या कोई एक्सपीरियंस नहीं होता तो वो stock market से मीलों दूर रहना पसंद करते हैं। इस चैप्टर में Peter Lynch इस गलतफहमी को तोड़ते हैं कि stock market में invest करने के लिए हमारे पास इस फील्ड से रिलेटेड जानकारी होनी चाहिए। चाहे आपने अपनी पूरी लाइफ हिस्ट्री और फिलॉसफी पढ़ी हो तो भी आप स्टॉक बिजनेस में सक्सेसफुल हो सकते हैं। अगर आपको लगता है कि इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको फाइनेंस में डिग्री लेने की जरूरत है तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। बेशक आपका कभी भी फाइनेंस का बैकग्राउंड न रहा हो तो भी कोई बात नहीं है। stock market में आपकी क्वालिफिकेशन मैटर नहीं करती। मैं भी एकदम ऐसा ही हूं। मेरा कभी फाइनेंशियल बैकग्राउंड नहीं रहा तो भी आज मैं दुनिया का best performing mutual fund manager बन गया हूं।
मेरा जन्म 19 जनवरी 1944 में हुआ था। मेरी माँ अपने सात भाई बहनों में सबसे छोटी थी। मेरी फैमिली उस दौर से गुजर चुकी है जब दुनिया में ग्रेट डिप्रेशन आया था। यही कारण है कि मेरी फैमिली ने कभी stock market पर भरोसा नहीं किया। मेरी फैमिली में अब तक सिर्फ एक ही इंसान ने stock market में पैसा लगाया था और वो थे मेरे ग्रैंडफादर। मेरे ग्रैंडफादर जिन ग्रिफिन ने सिटी सर्विस नाम की एक कंपनी में invest किया था। उन्हें लगा ये वाटर यूटिलिटी की कंपनी है, लेकिन जल्द ही उन्हें पता चला कि सिटी सर्विस कोई वाटर यूटिलिटी कंपनी नहीं बल्कि एक तेल की कंपनी है। आपको क्या लगता है अब उन्होंने क्या किया होगा? उन्होंने फौरन अपने सारे शेयर बेच डाले और उसके कुछ वक्त बाद ही सिटी सर्विस के शेयर के प्राइस 50 गुना बढ़ गए थे। लेकिन ये सिर्फ मेरे ग्रैंडफादर की कहानी नहीं है। 1950 के दौर में ज्यादातर अमेरिकन्स का यही रवैया हुआ करता था। लोगों को लगता था कि stock market एक जुआ है जहां वो अपना पैसा हार जाएंगे। जैसा कि मैंने पहले बताया कि मेरे घर में stock market की कोई बात नहीं होती थी। हमारी फैमिली investing से कोसों दूर रहती थी। जब मैं सिर्फ 10 साल का था तो मेरे फादर की ब्रेन कैंसर से डेथ हो गई। मजबूरी में मेरी मां को सारे घर की जिम्मेदारी अपने कंधों पर लेनी पड़ी। मैंने भी पार्ट टाइम काम करने के बारे में सोचा और इस तरह मैं एक कैडी बन गया। कैडी यानी वो जॉब जहां लोगों का सामान उठाने के लिए, छोटे मोटे काम करने के लिए लोगों को हायर किया जाता है। उस वक्त मेरे लिए एक कैडी की जॉब भी बड़ी बात थी। मैं उन लड़कों से ज्यादा कमा रहा था जो न्यूज़पेपर बेचते थे। इसके अलावा मुझे प्रेसिडेंट और बड़ी बड़ी कंपनी के सीईओ से मिलने का मौका मिल जाता था, जिनके लिए मैं बतौर कैडी काम करता था। इन्हीं लोगों की सोहबत में मुझे पता चला कि stock market उतनी बुरी चीज भी नहीं है जितना कि लोग समझते हैं, क्योंकि मेरे कई क्लाइंट stock market में invest करते थे और अच्छा खासा प्रॉफिट कमाते थे। मैं अपने हाई स्कूल के दिनों में पूरे साल कैडी की जॉब करता रहा ताकि अपने खर्चे उठा सकूं। मुझे साइंस से ज्यादा आर्ट्स में इंटरेस्ट था। मैथ्स, अकाउंटिंग और बिजनेस जैसे सब्जेक्ट मुझे जरा भी पसंद नहीं थे। मुझे इस बात का पूरा यकीन था कि जो सब्जेक्ट मुझे stock market में बेहतर ढंग से तैयार कर सकता है वो वो स्टैटिस्टिक्स नहीं बल्कि आर्ट है, क्योंकि मुझे लगता है कि investing करना कोई साइंस नहीं बल्कि एक आर्ट है। 1963 में आखिरकार मुझे अपना पहला स्टॉक खरीदने का मौका मिला, जब मैंने फ्लाइंग टाइगर एयरलाइंस के स्टॉक खरीदे। उस वक्त उनके एक शेयर का प्राइस था सेवन डॉलर। मैंने investment के लिए यूं ही कोई कंपनी नहीं चुनी थी, बल्कि न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल पढ़ने के बाद ही मैंने अपना मन बनाया था, जिसमें फ्रेट कंपनी के ब्राइट फ्यूचर का वादा किया गया था। फ्रेट कंपनी यानी जो सामान को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम करती है। लेकिन स्टॉक प्राइस बढ़ने के कारण यह नहीं था, बल्कि असली वजह यह थी कि उन दिनों वियतनाम वॉर चल रही थी और कार्गो का पैसिफिक ओशियन में खूब आना जाना लगा रहता था। अब ये मेरा गुड लक ही था जो मुझे इस डील से अच्छा प्रॉफिट हुआ। जब मैं बोस्टन कॉलेज में पढ़ रहा था तो मुझे फिडेलिटी न्यूयॉर्क की एक बोट क्लब में गर्मियों में जॉब मिल गई।
इस फील्ड में मुझे पहले से कोई एक्सपीरियंस नहीं था। यहां मेरा काम बस इतना था कि मुझे कुछ कंपनीज के बारे में रिसर्च करना होता था और फिर रिपोर्ट लिखनी होती थी। जब मैं अपने ग्रेजुएशन के सेकेंड ईयर के लिए वापस वॉर्टन लौटा, तब मुझे पहली बार एहसास हुआ कि मैंने आज तक जो कुछ भी पढ़ा है वो मेरे किसी काम का नहीं है। कॉलेज में मुझे स्टैटिस्टिक्स और एडवांस्ड कैलकुलस सिखाया गया था, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि ये वो एजुकेशन नहीं है जिसकी मुझे stock market में जरूरत पड़ सकती थी। मैं वॉर्टन कॉलेज के प्रोफेसर और फिडेलिटी के कलीग्स के बीच कंपेयर करने लगा। मुझे एहसास हुआ कि कॉलेज में हमें जो थ्योरी पढ़ाई जाती है वो रियल लाइफ में प्रैक्टिकल नहीं होती। stock market में काम करते हुए मेरा पोर्टफोलियो अभी ग्रो करना शुरू ही हुआ था। एक पॉइंट ऐसा भी आया जब मेरे पास 150 डॉलर की सेविंग्स थी। तो अगर आपको अब भी लगता है कि investing के लिए आपको किसी क्वालिफिकेशन की या एक्सपर्ट एडवाइस की जरूरत है, तो आपको बता दूं कि इस फील्ड में एक एक्सपर्ट बनने के लिए आप जरा भी अनक्वालिफाइड नहीं हैं। तो इस स्टोरी से खुद को कनेक्ट करने के बाद बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट चैप्टर की ओर, the Wall Street of oxymorons. Peter Lynch अपनी बुक में ऑक्सीमोरॉन प्रोफेशनल investing के बारे में डिटेल से बताते हैं। इस चैप्टर में आपको आगे बताया जाएगा कि कैसे नए इन्वेस्टर्स भी एक्सपर्ट्स को पीछे छोड़ देते हैं। professionals के लिए इन्वेस्टमेंट में रिस्क फैक्टर किसी नौसिखिए की रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट से एकदम अपोजिट होता है। ऑक्सीमोरॉन का मतलब होता है कॉन्ट्रडिक्टरी टर्म्स का एक कंजक्शन। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए हम कहते हैं कि डिफीटिंग साइलेंस, यानी कानों में चुभने वाला सन्नाटा। ये दोनों बातें इतनी अलग हैं कि एक साथ कभी हो नहीं सकती। एक और टर्म है जो मैं ऑक्सीमोरॉन में ऐड करना चाहूंगा, वो है प्रोफेशनल investing. वो इसलिए क्योंकि सारे नए लोगों को चाहिए कि वो investing को एक डाउटफुल पर्सपेक्टिव से देखें, यानी शक की नजरों से देखें। स्टॉक तभी अट्रैक्टिव लगते हैं जब बहुत सारे बड़े इंस्टीट्यूशंस स्टॉक्स में invest करते हैं और जब वो एक रिकमेंडेड लिस्ट में शामिल होता है। असल में लोग स्टॉक्स खरीदने के लिए दूसरों का वेट करते हैं, यानी कोई और पहले उस स्टॉक को खरीद ले तब वो खरीदेंगे। इसे मैं स्ट्रीट लैग बोलता हूं। कंपनीज को सालों साल लग जाते हैं तब जाकर इंस्टीट्यूशंस उनके स्टॉक्स खरीदते हैं। तो अगर आप भी इसी इंतजार में हो कि पहले कोई और स्टॉक खरीद ले तब आप खरीदोगे, तो आपको बता दें कि इससे आपके प्रॉफिट कमाने के चांसेस कम हो जाते हैं। एक और एडवाइस आपको देना चाहूंगा, वो ये कि कभी professionals की बात मत मानना। सुनने में अजीब लगता है ना, पर यही सच है। असल में जब कभी हमें कोई अच्छा हेयर स्टाइल करवाना होता है या अपने घर का इंटीरियर करवाना होता है तो हम एक्सपर्ट्स के पास जाते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट की बात अलग है। यहां आपको खुद से बढ़िया एक्सपर्ट नहीं मिलेगा। फंड मैनेजर वो स्टॉक्स नहीं खरीदते जिन्हें देखकर लगता हो कि इससे अच्छा रिवॉर्ड मिलेगा। इसे पोटेंशियली रिवॉर्डिंग स्टॉक्स कहा जाता है। लेकिन जब यही स्टॉक्स ऊपर जाते हैं तो उनके पास कुछ ऐसे बहाने होते हैं। invest करने के लिए ये स्टॉक बड़े छोटे थे, पोटेंशियली रिवॉर्डिंग स्टॉक्स में invest करने में ज्यादा रिस्क है और ज्यादातर फंड मैनेजर इस रिस्क को उठाने से डरते हैं। फंड मैनेजर असल में अपनी जॉब नहीं खोना चाहते। अगर वो अपने क्लाइंट्स को आईबीएम जैसी कंपनीज में invest करने को कहेंगे तो उनकी जॉब कभी नहीं जाएगी, चाहे स्टॉक प्राइस कितने ही डाउन क्यों ना चली जाए। इसके पीछे वजह यह है कि आईबीएम जैसी बड़ी कंपनी की मार्केट में अच्छी रेपुटेशन होती है और उम्मीद की जाती है कि इनके स्टॉक्स ऊपर जाएंगे ही जाएंगे। इसीलिए फंड मैनेजर के जजमेंट पर कोई उंगली नहीं उठा पाएगा। वहीं दूसरी तरफ अगर फंड मैनेजर्स अपने क्लाइंट्स को किसी छोटी मोटी कंपनी में invest करने को कहते हैं और अगर स्टॉक्स बुरी तरह गिर जाएं तो उनकी जॉब भी जा सकती है। अगर क्लाइंट्स अलग अलग तरह के स्टॉक्स में invest करते हैं तो भी ये एक रिस्की डिसीजन होगा। मान लो दो लोग जो साथ में गोल्फ खेलते हैं जिनका अकाउंट एक ही बैंक मैनेज कर रहा है, तो क्या वो अपनी आपसी बातचीत में एक दूसरे को ये नहीं बताएंगे कि किसको कितना प्रॉफिट मिल रहा है? मान लो ए का अकाउंट ट्वेंटी परसेंट बढ़ा है जबकि बी का अकाउंट फोर्टी परसेंट तक बढ़ गया है, तो ऐसी सूरत में ए उस बैंक से अपना सारा पैसा निकालकर किसी और बैंक में डालने की सोच सकता है। यही वजह है कि क्लाइंट्स के लिए स्टॉक्स के सेम बैच से अलग अलग स्टॉक्स चुने जाते हैं। लेकिन stock market में नया नया होना ही आपकी सबसे बड़ी एडवांटेज है, क्योंकि आपके एम्प्लॉयर्स आपके किसी डिसीजन को क्रिटिसाइज नहीं कर पाएंगे और ना ही आप जॉब से निकाले जाओगे। आप रिस्क ले सकते हो, ऐसी कंपनीज में invest कर सकते हो जो आईबीएम से छोटी है। आपको अपना पैसा कई सारे स्टॉक्स में डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। आप अपनी चॉइस से एक ही स्टॉक ले सकते हो। अगर आपको मार्केट सही नहीं लग रहा तो तब तक invest मत करो जब तक कि आपको बेटर अपॉर्चुनिटी नहीं मिल जाती। और बेशक ये पता होना कि कहां invest करना है आपके लिए एक और एडवांटेज होगी। जिस रेस्टोरेंट में आप जाते हो या आपके फ्रेंड्स ने नए कपड़े क्या पहने हैं, ये सब डिस्क्राइब करता है कि कौन से स्टॉक्स ऊपर जाने वाले हैं। ये नॉलेज आपके पास है, उन professionals के पास नहीं जो अपने कैबिन में बैठे रहते हैं। उनके पास कोई ग्राउंड नॉलेज नहीं होती, सिर्फ अलग अलग कंपनीज की रिपोर्ट होती है। इसलिए असली खबर उन तक पहुंचने से पहले आप तक पहुंचती है। Is this gambling और व्हाट? इस चैप्टर में स्टॉक्स और बॉन्ड के बीच की investment को कंपेयर किया गया है। साथ ही इन दोनों में से जो भी रिस्क फैक्टर जुड़े हैं उन्हें भी एक्सप्लेन किया गया है। Peter Lynch स्टॉक investment को समझाने के लिए स्टड पोकर के गेम को मेटाफर की तरह यूज करते हैं। stock market गिरते ही लोग बैंक भागते हैं बॉन्ड लेने के लिए। बॉन्ड एक लोन की तरह है जो इन्वेस्टर्स पैसे उधार लेने वाले को कुछ इंटरेस्ट रेट पर देते हैं। पिछले कुछ बीस सालों से बॉन्ड काफी पॉपुलर हुए हैं, लेकिन क्या हम बॉन्ड में invest करने को स्टॉक्स में invest करने से कंपेयर कर सकते हैं? बेशक ये सच है कि जो प्रॉफिट आपको स्टॉक्स में मिलता है वो बॉन्ड से कहीं ज्यादा होता है। वो इसलिए क्योंकि आप जब किसी कंपनी के स्टॉक में invest करते हैं तो उस कंपनी के कुछ शेयर यानी कुछ हिस्सा आपका हो जाता है।
दूसरे शब्दों में कहें तो आप उस कंपनी के पार्टनर बन जाते हो। जब कंपनी ग्रो करेगी तो आप भी ग्रो करेंगे, क्योंकि आप भी एक पार्टनर हो। दूसरी तरफ बॉन्ड में आप सिर्फ एक लेंडर हो, यानी आप सिर्फ पैसा उधार दे रहे हो जो कि बाद में आपको कुछ इंटरेस्ट के साथ वापस मिल जाएगा। अब चाहे आप मैकडॉनल्ड्स में invest करो या किसी छोटी कंपनी में, ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपकी ग्रोथ लिमिटेड ही रहेगी। लेकिन क्या स्टॉक्स में रिस्क ज्यादा है? बेशक है। स्टॉक्स आपको किसी भी प्रॉफिट की गारंटी नहीं देते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट यह है कि आप राइट टाइम पर पैसा invest करो। लोग स्टॉक इन्वेस्टमेंट को इसीलिए एक जुआ बोलते हैं जब वो पैसे हार जाते हैं, लेकिन नुकसान तभी होता है जब आप गलत जगह गलत टाइम पर invest करते हो। और जहां तक रिस्क की बात है तो रिस्क कहां नहीं है। देखा जाए तो बॉन्ड भी रिस्की है। इसमें कई बार इंटरेस्ट रेट इतना कम हो जाता है कि आपको काफी कम रिटर्न मिलता है, या फिर आपको डिस्काउंट में बॉन्ड बेचने पड़ते हैं। किसी भी कंपनी में invest करने से पहले आपको कुछ बेसिक सवाल पूछ लेने चाहिए और जो जवाब मिले उसी के हिसाब से डिसाइड करो कि इस कंपनी में invest करना है या नहीं करना है। स्टॉक्स में invest करना पोकर गेम की तरह है। शुरू में आपको कुछ समझ नहीं आता, फिर धीरे धीरे आपके सामने पिक्चर क्लियर होने लगती है। शुरुआत में आपको सिर्फ अपने कार्ड्स का पता होता है, लेकिन जैसे जैसे और कार्ड्स खुलते जाते हैं आपको पता चल जाता है कि जीत किसकी होगी। नेक्स्ट चैप्टर है पासिंग द मिरर टेस्ट। इससे पहले कि आप स्टॉक्स में invest करने का मन बनाएं, Peter Lynch आपको तीन सवालों का मिरर टेस्ट देते हैं। ये सवाल इसलिए हैं ताकि आपकी इन्वेस्टमेंट कहीं बहुत ज्यादा रिस्की ना हो जाए। साथ ही पीटर ह्यूमन इमोशंस को भी डिस्क्राइब करते हैं जो उस फैसलों के बीच आते हैं जो कि एक investor को लेने पड़ते हैं। investing से पहले ये तीन सवाल हैं जो आपको खुद से जरूर पूछने चाहिए। एक, क्या मेरा खुद का घर है? दूसरा, क्या मुझे पैसों की जरूरत है? तीसरा, क्या मैं इतना काबिल हूं कि stock market में सक्सेसफुल हो सकूं? स्टॉक्स में invest करने से पहले आपको अपना घर खरीद लेना चाहिए, क्योंकि घर खरीदना एक प्राइमरी इन्वेस्टमेंट है जो ज्यादातर लोग करते हैं। घर खरीदना एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टमेंट है, लेकिन घर खरीदते वक्त उतना ही केयरफुल रहें जितना कि आप स्टॉक्स खरीदते वक्त रहते हैं। अपना घर लेने के बाद खुद से दूसरा सवाल करें, क्या मुझे पैसों की जरूरत है? अगर आपकी कोई और जिम्मेदारी है जहां आपको पैसे की जरूरत है तो फिर स्टॉक्स में पैसा मत लगाइए। जैसे एग्जाम्पल के लिए एक दो साल में अगर आपको अपने बच्चों के एजुकेशन का खर्चा उठाना है तो स्टॉक्स में invest करना आपके लिए सही जगह नहीं है। आपको stock market में तभी invest करना चाहिए जब आप नुकसान उठाने की सिचुएशन में हों। अगर आपके इन्वेस्टमेंट से आपकी डेली लाइफ या जरूरत के खर्चों में फर्क नहीं पड़ता तो आप investing के बारे में सोच सकते हो। लास्ट में खुद से सबसे अहम सवाल पूछें, क्या मैं इतना काबिल हूं कि stock market में सक्सेसफुल हो सकूं?
सक्सेसफुल होने के लिए आप में कुछ पर्सनल क्वालिटीज होनी चाहिए, जैसे patience, tolerance, common sense, flexibility और लगातार डट कर रहने की क्वालिटी। इसके साथ ही अपनी गट फीलिंग के हिसाब से कभी मत चलना, सिर्फ फैक्ट्स के बेस पर डिसीजन लेना। एक एवरेज लापरवाह इन्वेस्टर तीन इमोशन से गुजरता है, कंसर्न, कंप्लेसेंसी और कैपिचुलेशन। इन्वेस्टर इस बात को लेकर चिंतित रहता है कि कहीं स्टॉक्स नीचे न गिर जाएं। इस डर से वो अच्छी कंपनी के स्टॉक्स नहीं लेता। फिर जब वो हायर प्राइस पर स्टॉक लेता है तो अनसेटिस्फाइड फील करता है। फाइनली जब स्टॉक्स उसके खरीदे हुए प्राइस से कम हो जाते हैं तब उसकी हिम्मत टूट जाती है और वो अपने स्टॉक्स बेच देता है। कुछ और इन्वेस्टर्स खुद को लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स बोलते हैं, लेकिन जैसे ही स्टॉक्स के रेट गिरते हैं वो फौरन अपने स्टॉक्स बेच देते हैं और शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर की भीड़ में शामिल हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं एक और चैप्टर की ओर। Is this a good market? Please don't ask. लेकिन हमें पता कैसे चलेगा कि investing के लिए यह टाइम सही है या नहीं? नहीं, इस बारे में कोई भी प्रेडिक्शन नहीं की जा सकती। इस चैप्टर में Peter Lynch आपको बताएंगे कि अपने पिछले एक्सपीरियंसेस के बेसिस पर हमें क्यों फ्यूचर प्रेडिक्शन से बचना चाहिए। यहां वो द कॉकटेल थ्योरी एक्सप्लेन करते हैं, जो हमें मार्केट सिनेरियो के बारे में प्रेडिक्ट करने या पहले से अंदाजा लगाने से रोकती है। लोग अक्सर मुझसे पूछते हैं, अभी मार्केट में invest करना कैसा रहेगा? इस वक्त मार्केट कैसी है, अप या डाउन, प्राइस कब बढ़ेंगे? जबकि हकीकत तो यह है कि आप stock market को कभी भी प्रेडिक्ट कर ही नहीं सकते। ये बस समय की बर्बादी है, क्योंकि फ्यूचर में क्या होगा ये कोई नहीं बता सकता। आपको ये याद रखना चाहिए कि पैटर्न हमेशा रिपीट नहीं होते। जो आज हुआ है जरूरी नहीं कि कल भी हो, और इंसान की फितरत है कि वो अपने पास्ट एक्सपीरियंस के बेस पर फ्यूचर प्रेडिक्ट करने की गलती करता है। मायन माइथोलॉजी के हिसाब से ये दुनिया चार बार खत्म हो चुकी है और हर टाइम मायंस खुद के फ्यूचर को बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनका प्रोटेक्शन हमेशा पहले वाले विनाश के खिलाफ होता है। जैसा कि मायंस मानते थे कि सबसे पहले दुनिया बाढ़ में खत्म हुई, तो मायंस बचने के लिए पहाड़ों में चले गए और पेड़ों में घर बनाकर रहने लगे। फिर दूसरी बार दुनिया आग से खत्म हुई। ये सिलसिला चलता रहा और हर बार मायंस खुद को पहले वाले विनाश से बचाने की तैयारी करते रहे। लेकिन जो पहले हुआ था वो आगे भी होगा, इस बात की कोई गारंटी नहीं है। इसीलिए फ्यूचर प्रेडिक्शन एक जुआ खेलने जैसा है। जब बड़े-बड़े professionals भी मार्केट प्रेडिक्ट नहीं कर पाते तो नए लोग भला कैसे बता पाएंगे। तो इसीलिए इस सिनेरियो में हमें कॉकटेल थ्योरी की जरूरत पड़ती है। मान लो कि एक कॉकटेल पार्टी चल रही है जहां अलग-अलग प्रोफेशन के लोग शामिल हैं और ड्रिंक्स एंजॉय कर रहे हैं। तो मार्केट का फर्स्ट स्टेज है जब कोई भी mutual-fund manager से बात नहीं करता। लोग डेंटिस्ट के पास जाकर अपने दांतों की प्रॉब्लम डिस्कस कर रहे हैं। ये वो स्टेज है जहां मार्केट ऊपर जा सकता है। अब आता है स्टेज टू।
जहां मेहमान mutual-fund manager से थोड़ी देर बात करने के बाद फिर से डेंटिस्ट के पास चले जाते हैं। इस स्टेज में मार्केट के 15% ऊपर जाने के चांसेस हैं। अब आता है स्टेज 3। अब हर कोई mutual-fund manager को घेरे खड़ा है और एडवाइस मांग रहा है कि उन्हें कौन से स्टॉक खरीदने चाहिए। यहां तक कि डेंटिस्ट भी अब यही सवाल पूछ रहा है। ये वो स्टेज है जहां मार्केट 30% ऊपर जा सकता है। स्टेज 4 में सबने mutual-fund manager को घेरा हुआ है, लेकिन इस टाइम वो सब मिलकर उसे बता रहे हैं कि उसे कौन से स्टॉक लेने चाहिए। यहां तक कि डेंटिस्ट भी अपनी टिप्स दे रहा है। ये वो स्टेज है जहां मार्केट अब पीक पर पहुंच चुका है और अब गिरने वाला है। इस लर्निंग के साथ अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर। Stalking the ten bagger and I have got it, what is it? ये चैप्टर आपको ऐसी छह तरह की कंपनी को समझने में हेल्प करेगा कि आपको कहां अपना पैसा invest करना चाहिए। ये कंपनी इस तरह से हैं: slow growers, stalwarts, fast growers, cyclicals, asset plays और टर्न अराउंड्स। अगर आप ये सोचकर परेशान हैं कि कहां invest करें तो एक बार जरा गौर से अपने घर और बैकयार्ड का जायजा लीजिए। जहां आप काम करते हैं या जिस मॉल में शॉपिंग करने जाते हैं वहां भी गौर कीजिए। एक एवरेज आदमी को साल में 2 या 3 बार ही कोई अच्छा चांस मिलता है और आपको बस यही राइट मौका ढूंढना है। investment मेथड में यह आपका स्टेप नंबर 1 होगा। कोई कंपनी ग्रो कर रही है या नहीं, ये जानने के लिए आपको कंपनी का सीईओ या एक्सपर्ट होने की जरूरत नहीं है। आप मामूली वर्कर हो, चाहे कोई जियोलॉजिस्ट हो या फिर कोई स्कूल टीचर भी हो सकते हैं, यानी कि एक मामूली आदमी भी ये पता लगा सकता है। उन चीजों पर invest करो जो आपको पता है। कोई ऐसा प्रोडक्ट चूज करो जो आपने यूज किया हो या आप पसंद करते हो, जो प्रोडक्ट आपको मालूम है। उनके स्टॉक्स में invest करना आपको एक एडवांटेज देगा, क्योंकि एक कंज्यूमर होने के नाते आपके सामने मार्केट पोजीशन एकदम क्लियर होगी। आपको पता होगा कि मार्केट में उस प्रोडक्ट की डिमांड क्या है और वो कितना चलता है। बस आपको इसी चीज का ख्याल रखना है। लेकिन सिर्फ इतना ही काफी नहीं है। कोई स्टॉक आपको सही लग रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसे खरीद लें। पहले उसके बारे में थोड़ी सी रिसर्च कर लीजिए। बिना रिसर्च के invest करना ऐसा ही है जैसे अपने कार्ड्स पर नजर डाले बिना स्टड पोकर खेलना। लोग अक्सर स्टॉक्स लेने में उतने एफर्ट नहीं लगाते जितना वो घर का सामान खरीदने में लगाते हैं। पर यह माइंडसेट चेंज करना होगा। यह जानना बेहद जरूरी है कि जो प्रोडक्ट आपने चूज किया है वो अपनी कंपनी के लिए कितनी सेल्स ला रहा है। जरूरी नहीं है कि कोई प्रोडक्ट अच्छा बिक रहा हो तो उसका अपनी कंपनी के प्रॉफिट में उतना ही अच्छा कंट्रीब्यूशन भी होगा।
जैसे यहाँ हम पैम्पर्स का एग्जाम्पल ले सकते हैं। पैम्पर्स 1970 से मार्केट में है और इसके बॉक्स में लिखा रहता है कि इसे प्रॉक्टर और गैम्बल ने बनाया है। तो अब माना कि पैम्पर्स की सेल अच्छी है, तो क्या अब आप इसके स्टॉक्स लेंगे? अगर आप थोड़ी सी रिसर्च करते हो तो आपको पता चलेगा कि पैम्पर्स का अपनी कंपनी के प्रॉफिट में थोड़ा सा ही कंट्रीब्यूशन है। इसलिए आपको सिर्फ प्रोडक्ट की सक्सेस नहीं देखनी है, बल्कि यह भी चेक करना है कि वो कंपनी के लिए कितना प्रॉफिटेबल है। असल में कंपनी का साइज क्या है ये काफी मैटर करता है। कोका कोला जैसी कंपनी में invest करके आप बहुत बड़े प्रॉफिट की उम्मीद नहीं कर सकते। असल में बड़ा प्रॉफिट तो छोटी कंपनी से ही मिलता है। वो इसीलिए क्योंकि बड़ी कंपनी बड़े प्रॉफिट नहीं देखती, वो तो पहले से ही टॉप पर बैठी है। कंपनी की बात आई है तो हम इन्हें छह कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। ये हैं slow growers, stalwarts, fast growers, cyclicals, asset plays and turnarounds. Slow growers वो पुरानी कंपनियाँ हैं जो कभी फास्ट ग्रोअर्स के तौर पर स्टार्ट हुई थी। इनका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है आज की इलेक्ट्रिकल यूटिलिटीज। ये कंपनियाँ अपने मैक्सिमम लेवल तक पहुँच चुकी हैं। इन कंपनीज की ग्रोथ ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट से टू टू फोर परसेंट तेज होती है। ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट टोटल का मतलब है उन प्रोडक्ट्स और सर्विस का मार्केट वैल्यू जो किसी पर्टिकुलर पीरियड में एक इकोनॉमी में प्रोड्यूस किया गया है। स्टालवर्ट्स वो कंपनियाँ होती हैं जो स्लो ग्रोअर्स और फास्ट ग्रोअर्स के बीच में आती हैं। स्टालवर्ट्स में पैसा लगा के आप अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हो। कोका कोला भी एक स्टॉलवर्ट कंपनी है। तो अगर आप राइट टाइम पर राइट स्टॉलवर्ट कंपनी में पैसा लगाते हैं तो इस बात की गारंटी है कि आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं। फास्ट ग्रोअर्स वो कंपनीज हैं जो आपको 200 प्रतिशत तक प्रॉफिट दे सकती हैं। फास्ट ग्रोअर कंपनी के कुछ एग्जाम्पल हैं फास्ट फूड बिजनेस में टैको बेल और जनरल स्टोर बिजनेस में वॉलमार्ट। इन कंपनीज ने एक स्पेसिफिक डोमेन में अपना नाम कमाया है और सक्सेसफुल हुए हैं, इसीलिए मार्केट में इनकी अपनी मोनोपॉली है। आपको रिसेशन यानी मंदी के दौरान कंपनी की परफॉर्मेंस भी जरूर चेक करनी चाहिए ताकि ये डिसाइड कर सकें कि आपको कब तक इनके स्टॉक्स होल्ड करके रखने हैं। साइकेलिकल वो कंपनीज होती हैं जिनके प्रॉफिट और लॉस या तो रेगुलर होते हैं या जिनके बारे में ज्यादा प्रेडिक्ट करना मुश्किल होता है। कुछ साइकेलिकल कंपनीज के एग्जाम्पल हैं केमिकल कंपनीज और एयरलाइंस की कंपनीज। इनकी राइज और फॉल कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स पर डिपेंड करते हैं, जैसे रॉ मटेरियल या एडमिनिस्ट्रेशन की पॉलिसी। टर्न अराउंड वो कंपनीज हैं जिनकी किसी प्रॉब्लम की वजह से ग्रोथ रुक जाती है। ऐसी कंपनीज में invest करना बड़ा रिस्की होता है। अगर इनके कर्ज हमेशा राइज कर रहे हों और पी रेशियो इन्फ्लेक्टेड हों तो इनके स्टॉक्स बेचना ही बेटर होगा। एसेट प्ले कंपनीज investment के लिए पोटेंशियली रिवॉर्डिंग हो सकती हैं और इसके अलावा बड़े इन्वेस्टर्स इन्हें ज्यादातर नजरअंदाजी करते हैं। ये कंपनियाँ वो हैं जहाँ आप अपने एडवांटेज ट्रिक खोल सकते हैं और ये पता लगा सकते हैं कि कोई कंपनी एसेट प्ले है या नहीं।
एक कंपनी किसी एक ही कैटेगरी में नहीं रहती है। एक बार अगर आपने कोई ऐसा स्टॉक ढूंढ लिया जहाँ कि आप invest कर सकते हो और उसके बारे में रिसर्च भी कर ली, तो उसके बाद आपको उस कंपनी को इन छह कैटेगरी में से किसी एक में रखना होगा। और यह आपके इन्वेस्टमेंट मेथड का तीसरा स्टेप है, यानी कि कैटेगराइजेशन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर, the perfect stock, what a deal and stocks I would avoid. ये चैप्टर आगे उस तरह के स्टॉक्स डिस्क्राइब करेगा जिनमें invest करना आपके लिए ठीक रहेगा। साथ ही Peter Lynch उस तरह के स्टॉक्स भी डिस्क्राइब करेंगे जिनमें invest करना आपको पूरी तरह से अवॉइड करना चाहिए। अब जबकि आपने invest करने के लिए कंपनीज को कैटेगराइज कर लिया है, तो अब आपको बताते हैं कि ये कंपनी कैसे अपनी अर्निंग्स बढ़ाती हैं। वैसे पिक्चर अभी तक इनकम्प्लीट है और आपको स्टोरी कंप्लीट करनी है। स्टोरी कंप्लीट करने के लिए कंपनी की अर्निंग्स चेक करो और पता करो कि वो अपनी अर्निंग कैसे इंक्रीज करेगी, किस तरह की कंपनीज अपनी अर्निंग बढ़ाने वाली है और आप कैसे अर्निंग बढ़ा सकते हो। यह आपको स्टेप नंबर फोर पर ले आएगा। अपनी अर्निंग बढ़ाने के लिए कंपनीज इन पांच स्ट्रेटजीज को फॉलो करती हैं। प्रोडक्ट या सर्विस की कॉस्ट घटाकर। यह तब किया जाता है जब मार्केट में कई सारे कॉम्पिटिटर्स हों और आपको दूसरों से आगे निकलना हो। अपने प्रोडक्ट या सर्विस के रेट बढ़ाकर। जब कोई प्रोडक्ट अच्छा बिक रहा हो तो यही राइट टाइम है उसके रेट बढ़ाने का, क्योंकि ये प्रोडक्ट पहले ही हिट है तो आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कंज्यूमर हायर प्राइस देने को तैयार हो जाएगा। नए मार्केट में एक्सपेंड करो। इसके लिए आप और भी बेटर प्रोडक्ट या सर्विस की रेंज ऑफर कर सकते हो। कंपनीज अपने टारगेट ऑडियंस को भी एक्सपेंड कर सकती है। पुराने मार्केट में अपने ज्यादा प्रोडक्ट बेचने की कोशिश करो। इस स्ट्रेटेजी के अंदर कंपनीज पहले से बनी बनाई मार्केट में अपने करंट प्रोडक्ट या सर्विस सेल करती है ताकि वो ज्यादा से ज्यादा मार्केट शेयर कवर कर सके। कंपनी अपने करंट कस्टमर्स को ज्यादा प्रोडक्ट खरीदने के लिए अट्रैक्ट कर सकती है या फिर नए कस्टमर्स को टारगेट कर सकती है। यहां तक कि अपने कॉम्पिटिटर्स से भी कस्टमर्स को अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर सकती है। पिछड़ रहे या बंद होने वाले यूनिट को दोबारा जिंदा करें। कोई भी स्ट्रेटेजी जो फायदेमंद साबित ना हो रही हो वो रिवाइज की जा सकती है या फिर अर्निंग बढ़ाने के लिए एकदम छोड़ी भी जा सकती है। जो स्टॉक्स डल लगते हैं अक्सर वही ऊपर जाते हैं। इमेजिन करो कि किसी स्टॉक का नाम हो बॉब इवेंस फार्म्स। ऐसे नाम वाली कंपनी में कोई भी invest नहीं करना चाहेगा। नाम जितना फैंसी होगा उतने ही ज्यादा लोग उसमें invest करना पसंद करते हैं, लेकिन ये स्टॉक ज्यादातर नीचे ही जाते हैं। और भी अच्छा रहेगा अगर किसी बोरिंग नाम वाली कंपनी का काम भी बोरिंग हो।
मान लो कि कोई कंपनी बॉटल के कैप बनाती है। आपने शायद इस कंपनी को किसी मैगजीन के फ्रंट पेज पर कभी नहीं देखा होगा, लेकिन ये बड़े इन्वेस्टर्स का अटेंशन खींच सकती है। अगर इंस्टीट्यूशंस इनके स्टॉक्स नहीं लेना चाहते तो आपको invest करने के लिए एक पोटेंशियली कंपनी मिल जाएगी। लो ग्रोथ वाली कंपनी में invest करना भी अच्छा आइडिया है। हाई ग्रोथ इंडस्ट्री के शेयर्स अक्सर नीचे जाते हैं। आपको ऐसी कंपनी के बारे में भी सोचना चाहिए जो ऐसे प्रोडक्ट बनाती है जो लोग हमेशा खरीदते हैं, जैसे रेजर ब्लेड या फिर दवाइयां। कंप्यूटर कंपनी में invest करने से अच्छा है आप उन कंपनी में invest करो जो टेक्नोलॉजी का यूज करती हैं। वो इसीलिए क्योंकि कंप्यूटर कंपनी में हमेशा ज्यादा कंपटीशन रहता है और उनके प्राइस इसीलिए डाउन हो जाते हैं। और जो कंपनी इस टेक्नोलॉजी का यूज करती है वो कम प्राइस में ही अपना काम कर लेती है, हमेशा प्रॉफिट में रहती है। जिन कंपनी का अपने स्टॉक्स में लार्ज शेयर होता है उन्हें अपनी कंपनी पर भरोसा होता है। आप आंखें मूंद कर इन कंपनीज के स्टॉक्स ले सकते हो क्योंकि शेयर होल्डर्स को अपनी कंपनी से हमेशा अच्छा परफॉर्म करने की उम्मीद रहती है। अगर कोई ऐसा स्टॉक है जो आपको एकदम अवॉइड करना चाहिए तो ये वो स्टॉक है जो शहर में चर्चा का विषय हो। सबसे हॉट लगने वाले स्टॉक्स तेजी से ऊपर चढ़ते हैं और जल्द ही प्रॉफिट को बड़े नुकसान में बदल देते हैं। किसी इंडस्ट्री में हाई ग्रोथ होने से वो एंटरप्रेन्योर्स के एक छोटे से ग्रुप को अट्रैक्ट करती है जो इस पर तुरंत एक्शन लेते हैं। एक और तरह की कंपनी है जो आपको अवॉइड करनी चाहिए। ये है जिसे सेकंड अनदर बिग कंपनी के नाम से पॉपुलर करने की कोशिश की जाती है, जैसे एग्जाम्पल के लिए नेक्स्ट इंटेल या नेक्स्ट मैकडोनल्ड्स। वो इसीलिए क्योंकि किसी भी चीज का नेक्स्ट बेहद मुश्किल से मिलता है। अक्सर लोग invest करने के लिए कंपनीज रिकमेंड करते हैं और फिर लास्ट में अपनी पर्सनल स्टेटमेंट ऐड कर देते हैं, मानो वो आपसे कोई सीक्रेट शेयर कर रहे हों। ये कंपनीज अक्सर लॉन्ग शॉट्स या विस्पर स्टॉक्स होती हैं, लेकिन इन स्टोरीज में कोई दम नहीं होता। ऐसी फैंसी नाम वाली कंपनीज में invest कभी मत करना। ये फैंसी नाम सिर्फ अट्रैक्ट करने के लिए रखा जाता है ताकि लोग इन्हें नोटिस करें। नेक्स्ट चैप्टर है earnings earnings earnings, the two minute drill and getting the facts. इस चैप्टर में ऐसे कई इंडिकेटर्स का जिक्र किया गया है जो आपको डिसाइड करने में हेल्प करेंगे कि आपको investment के बारे में सोचना चाहिए या नहीं। ये इंडिकेटर्स उन छह कैटेगरीज पर बेस्ड हैं जो हमने पहले मेंशन किए हैं। इस चैप्टर में इस बात का भी जिक्र है कि जिस कंपनी में आप invest करने जा रहे हैं उसका ग्राउंड फैक्ट चेक करना बेहद जरूरी है। investment के पहले हमें यह समझना जरूरी है कि जिस कंपनी में आज आप invest कर रहे हैं कल उसका और ज्यादा वैल्यूएबल होना क्यों जरूरी है। ये अर्निंग और असेट से जुड़ी बात है। अर्निंग्स और असेट्स ये तय करते हैं कि investor कितना पैसा लगाने को तैयार हैं। पी रेशो ये पता करने का अच्छा तरीका है कि कोई स्टॉक ओवर प्राइस्ड है या अंडर प्राइस्ड या फिर रीजनेबली प्राइस्ड है।
पी रेशो प्राइस और अर्निंग्स के बीच का रेशो होता है। इसे कैलकुलेट करने के लिए हमें किसी स्टॉक के करंट प्राइस को कंपनी की फिजिकल अर्निंग से डिवाइड करना पड़ता है। फिजिकल अर्निंग्स कंपनी की 12 महीने पहले की गई अर्निंग्स या कमाई को कहते हैं। आपको किसी कंपनी की फ्यूचर अर्निंग चेक करनी होती है, लेकिन अब क्योंकि आप ये प्रेडिक्ट नहीं कर सकते तो आप सिर्फ ये पता लगा सकते हो कि कंपनी अपनी अर्निंग्स बढ़ाने के लिए क्या प्लान करेगी। एक बार आपने ये पता लगा लिया तो फिर आप रेगुलरली चेक कर सकते हो कि प्लान काम कर रहा है या नहीं। बस एक बार आपको यह पता करना है कि कंपनी कौन सी कैटेगरी में आती है और उसके स्टॉक ओवर प्राइस्ड हैं, अंडर प्राइस्ड या फिर रीजनेबली प्राइस्ड। आपका नेक्स्ट स्टेप है कंपनी के बारे में और जानकारी हासिल करना और यह पता करना कि वो आगे ज्यादा कैसे कमाएगी। अगर कंपनी स्लो ग्रोअर है तो आपको तभी invest करना चाहिए जब ये आपको रेगुलरली डिविडेंड पे करे और कंपनी की अर्निंग्स बढ़ रही हों। एक और चीज चेक करो कि कंपनी रिसेशन के टाइम पर डिविडेंड पे कर रही है या नहीं। अगर कंपनी साइक्लिकल है तो आपको यह चेक करना होगा कि पिछले कुछ सालों में कंपनी की सेल में कोई बढ़ोतरी हुई है या नहीं। एक एसेट प्ले कंपनी में आपको यह चेक करना होगा कि उनके एसेट्स क्या हैं और उन एसेट्स की वर्थ क्या है। अगर कंपनी टर्न अराउंड है तो आपको यह पता लगाना है कि क्या कंपनी अपनी अर्निंग्स इंप्रूव कर रही है और क्या इसके प्लान काम कर रहे हैं। एक स्टलवर्ट कंपनी में पी रेशो बेस्ट इंडिकेटर है यह डिसाइड करने का कि आपको invest करना चाहिए या नहीं। अगर आप किसी फास्ट ग्रोअर कंपनी में invest कर रहे हो तो यह पता लगाओ कि कंपनी कैसे और तेजी से ग्रो कर सकती है। अगर आपके मन में डाउट है तो कंपनी को कॉल कर सकते हो। ज्यादातर कंपनीज investing को लेकर अपने कस्टमर्स के साथ ऑनेस्ट होती हैं। वो इसलिए क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि सच्चाई एक न एक दिन तो रिपोर्ट के जरिए बाहर आ ही जाएगी। जब आप किसी कंपनी के शेयर होल्डर होते हैं तो आप कंपनी के हेडक्वार्टर जा सकते हैं और वहां रिप्रेजेंटेटिव से मिल सकते हैं। इससे आपको वैल्यूएबल कॉन्टेक्ट्स बनाने में हेल्प मिलेगी। आपको स्टोर जाना चाहिए और उन प्रोडक्ट्स को खुद यूज करके देखना चाहिए जिनमें आप invest करना चाहते हैं। आप यूजर से भी बात कर सकते हो जो वो प्रोडक्ट यूज कर रहे हैं, ताकि आपको मार्केट में प्रोडक्ट्स और कंपनी की पोजीशन का पता लग सके। और इस इंपॉर्टेंट जानकारी को नोट करने के बाद बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट चैप्टर की ओर। Some famous numbers, rechecking the story and the final checklist. ये चैप्टर कई इंडेक्स के बारे में डिस्क्राइब करेगा जो ये डिसाइड करने में हेल्प करेंगे कि invest करना चाहिए या नहीं। इस चैप्टर में आपको इन्वेस्टमेंट प्रोसेस की इंफॉर्मेशन मिलेगी और साथ ही टिप्स और सजेशन भी। अब तक आपने वो स्टॉक ढूंढ लिया होगा जिसमें आपको invest करना है। आपने कंपनी के बारे में रिसर्च भी कर ली होगी, उसे कैटेगरी में भी डाल दिया होगा और उसकी अर्निंग्स भी चेक कर ली होंगी। लेकिन अभी भी कुछ और बाकी है जो आपको investing से पहले करना है। यानी अब आप पांचवें स्टेप पर पहुंच चुके हैं, नंबर।
नंबर अफवाहों और कोरी बातचीत से ज्यादा दमदार होते हैं। नंबर से ही किसी कंपनी का असली स्टेटस पता चलता है कि कंपनी किस लेवल पर खड़ी है। यहाँ कुछ नंबर्स हैं जिन पर आपको investing से पहले एक बार जरूर गौर करना चाहिए। Percentage of sales. Sales percentage ही तय करती है कि किसी प्रोडक्ट की कंपनी में कितनी इंपॉर्टेंस है, यानी जो प्रोडक्ट जितना बिकेगा वो अपनी कंपनी को उतना ही ज्यादा प्रॉफिट कमा के देगा। सेल्स जितनी ज्यादा होगी उतनी ही ज्यादा उसकी इंपॉर्टेंस होगी। प्राइस अर्निंग रेशो यानी कि पी रेशो ये पता करने में हेल्प करता है कि स्टॉक कहीं ओवर वैल्यूड या अंडर वैल्यूड तो नहीं है, या फिर उनकी ठीक ठीक वैल्यू है। पी रेशो प्राइस और अर्निंग्स के बीच का रेशो होता है। इसे निकालने के लिए हम स्टॉक्स प्राइस को कंपनी की फिस्कल अर्निंग से डिवाइड करते हैं। फिस्कल अर्निंग्स किसी भी कंपनी की पिछली 12 महीनों की अर्निंग्स को बोला जाता है। आपको शेयर्स तब लेने चाहिए जब कंपनी का पीई रेशो इंडस्ट्री की पीई से कम हो। इंडस्ट्री का पीई होता है किसी एक सेक्टर या इंडस्ट्री का average price to earning ratio. एक हाई पीई का मतलब होगा कि इन्वेस्टर्स फ्यूचर में हाई अर्निंग ग्रोथ की उम्मीद कर सकता है, और लो पीई इस बात की तरफ इशारा करता है कि कंपनी की परफॉर्मेंस पहले के मुकाबले अब ज्यादा बेटर है। इसलिए अगर पीई रेशो अगर एक से कम है या स्टॉक अंडर वैल्यूड है तो स्टॉक्स लेना आपके लिए प्रॉफिटेबल रहेगा। तो कहने का मतलब है कि एक लोअर पीई रेशो सुनने में बेशक फेवरेबल लगे, पर बाकी कंडीशंस भी चेक करना जरूरी है। The cash position. Cash position होता है किसी कंपनी का नेट कैश पर शेयर। यह डिसाइड करता है कि कंपनी का लेवल ऑफ कैश उसके खर्चों और पेंडिंग लायबिलिटी के मुकाबले कितना है। अगर कैश पोजीशन स्टेबल है तो इसका मतलब कंपनी अपने कैश ऑन हैंड से अपनी लायबिलिटीज पूरी कर सकती है। द डेट फैक्टर यानी कि कर्ज का पता लगाना। आपको पता करना होगा कि किसी कंपनी के ऊपर कितना कर्जा है और कितना कर्जा इसने दे रखा है। अगर डेट इक्विटी से ज्यादा है तो उस कंपनी के स्टॉक्स मत लेना। कंपनी के ऊपर कितना कर्जा है यह चीज बताएगी कि कंपनी फ्यूचर में दिवालिया हो सकती है या नहीं। डिविडेंड। जो स्टॉक्स रेगुलरली डिविडेंड पे करते हैं वो हमेशा प्रॉफिटेबल होंगे, यहां तक कि रिसेशन में भी वो ज्यादा प्रॉफिटेबल होंगे बजाय उन स्टॉक्स के जो डिविडेंड पे नहीं करते। इन्वेंट्री। इन्वेंट्री वो आइटम है जो स्टॉक्स में होल्ड करके रखा जाता है और जिन्हें अभी बेचा नहीं गया है। अगर इन्वेंट्री बढ़ती रहे और सेल्स से ज्यादा ग्रो कर जाए तो यह अच्छी बात नहीं है। कंपनी की पोजीशन रेगुलर चेक करना भी बहुत जरूरी है। आपको स्टोर में जाकर और कस्टमर से बात करके ग्राउंड फैक्ट्स और रिपोर्ट रिव्यू करते रहना चाहिए।
कुल मिलाकर कहने का मतलब है कि जिस भी कंपनी में आप invest करने की सोच रहे हैं उसे अच्छे से जांच परख लो और सिंपल एनालिसिस करने के लिए उन्हें कैटेगरी में बांट लो। invest करने के लिए छोटी कंपनी को कंसिडर करो। उन स्टॉक्स में पैसा मत लगाओ जिनमें हर कोई लगा रहा है। याद रहे, जिस कंपनी के ऊपर कर्जा नहीं होगा वो कभी दिवालिया नहीं होगी। ऐसी कंपनी में invest करो जो खुद के शेयर्स खरीदती हो। सबसे बड़ी बात, पेशेंस रखो और खूब अच्छे से रिसर्च करने के बाद ही कोई डिसीजन लो। इस लर्निंग को नोट करने के बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर, द लॉन्ग टर्म व्यू। ये चैप्टर आपको अपना खुद का पोर्टफोलियो डिजाइन करने में हेल्प करेगा और यह भी बताएगा कि शेयर खरीदने और बेचने का बेस्ट टाइम कौन सा होता है। हालांकि यह सच है कि stock market में कुछ भी फिक्स नहीं होता, फिर भी अगर आप अपनी नजर बनाए रखेंगे तो आपको पता चल सकता है कि स्टॉक्स कब बेचने हैं और कब खरीदने हैं। आपने स्टॉक्स चूज कर लिए हैं तो अब बारी आती है invest करने की। यह है स्टेप नंबर छह। अगर पीई रेशो इंडस्ट्री के पीई रेशो से कम है तो यह एक अच्छा साइन है। एक हाई पीई का मतलब होगा कि आप फ्यूचर में हायर अर्निंग्स ग्रोथ एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अभी इस वक्त कंपनी ओवर वैल्यूड है। लो पीई इस बात का इशारा है कि कंपनी पहले से अच्छा परफॉर्म कर रही है, तो आप ये शेयर खरीद सकते हैं क्योंकि कंपनी अंडर वैल्यूड है। लेकिन साथ ही बाकी के फैक्टर्स जैसे inventory, cash flow, cash position, debt वगैरह के फैक्टर चेक करना ना भूलें। stock market से 25 से 30 प्रतिशत की एनुअल रिटर्न की उम्मीद रखना कुछ ज्यादा ही अनरियलिस्टिक हो जाएगा। हो सकता है कि किसी साल आपको 30 परसेंट तक रिटर्न मिले और किसी साल में 20 परसेंट से भी कम। इसीलिए इंपॉर्टेंट ये है कि अनरियलिस्टिक उम्मीद ना ही रखें तो अच्छा है। आप जितने ज्यादा स्टॉक्स खरीदेंगे उतने ही ज्यादा चांस होंगे कि उनमें से कोई एक स्टॉक बड़ा प्रॉफिट कमा करके दे। और अगर आपके पास ज्यादा स्टॉक्स होंगे तो आप इजीली उनके बीच में पैसों को रोटेट कर पाओगे। आप अपना पैसा स्टॉक्स की कई कैटेगरी में बांट सकते हैं। स्लो ग्रोअर स्टॉक्स में रिस्क फैक्टर कम रहता है पर प्रॉफिट भी कम मिलता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए कोका कोला से अच्छी परफॉर्मेंस की उम्मीद की जाती है, पर असल में प्रॉफिट उतना बड़ा नहीं होता जितनी आप उम्मीद करते हैं। इसी तरह एसेट प्लेज लो रिस्क और हाई गेन स्टॉक है। साइक्लिकल भी लो रिस्क या हाई रिस्क हो सकते हैं और इनमें प्रॉफिट लो या हाई भी जा सकता है। फास्ट ग्रोअर्स हाई गेन और हाई रिस्क दोनों होते हैं। invest करने का बेस्ट टाइम वही है जब आपको यकीन हो जाए कि जो स्टॉक्स आपने ढूंढे हैं वो invest करने लायक हैं या नहीं। लेकिन स्टॉक्स अक्टूबर और दिसंबर के बीच में सबसे ज्यादा डाउन होते हैं जब हॉलिडे सीजन होता है। लेकिन चाहे जो भी हो, आप अपने स्टॉक्स हमेशा के लिए होल्ड करके नहीं रख सकते। जिस कंपनी में हमने invest किया है अगर वो अच्छी नहीं चल रही है तो हमें उसके स्टॉक्स को होल्ड करके रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम स्टॉक्स बिजनेस में पैसा कमाने के लिए ही invest करते हैं।
लेकिन अगर कोई अर्निंग हो ही नहीं रही या आपके इन्वेस्टमेंट में लॉस जा रहा है तो ऐसी सूरत में शेयर्स बेचना ही सही है और ये आपको स्टेप एट पर लेकर आएगा, यानी कि अपने शेयर्स बेचना। लेकिन आप ये कैसे डिसाइड करेंगे कि आपको शेयर कब बेचने हैं? तो हम बताते हैं। ऐसा कोई भी सिंगल फॉर्मूला नहीं है जो आपको यह बता सके कि अब आप अपने स्टॉक्स बेच दो। स्लो ग्रोअर्स के शेयर्स तब बेचो जब 30 टू 50 परसेंट एप्रिसिएशन यानी कि बढ़त हो। स्टॉलवर्ट तब बेचो जब पीई अपनी नॉर्मल रेंज से काफी दूर हो। साइक्लिकल को एंड ऑफ द साइकिल तब बेचना जब कुछ गलत हो जाए। फास्ट ग्रोअर को तब बेच सकते हो जब पीई बड़ी बेतरतीबी से बढ़ती जा रही हो। और टर्न अराउंड स्टॉक्स तब बेचने चाहिए जब ये टर्न अराउंड कर चुकी हो और सारी प्रॉब्लम्स खत्म हो चुकी हो। अगर कंपनी एसेट प्ले है तो जब तक कंपनी कर्ज में न जा रही हो तब तक आप स्टॉक्स होल्ड करके रख सकते हो। स्टॉक्स में invest करने के लिए मार्केट जब गिरी हुई हो यानी कि डिक्लाइन कर रही हो, वो भी एक अच्छा मौका होता है। अगर मौका अच्छा ना हो तो चीप स्टॉक्स मत खरीदना। अगर कोई कंपनी प्रेजेंट में अच्छा परफॉर्म नहीं करती तो ये जरूरी नहीं कि उसकी हालत आगे जाकर के सुधर जाए। stock market एक ऐसी जगह है जहां आपको हमेशा अपना माइंड नए आइडियाज के लिए खुला रखना चाहिए। और इसी के साथ इन आठ स्टेप्स को समझाने वाली ये बेहतरीन बुक समरी यहीं पर समाप्त होती है। लेकिन अभी हम पहुंचे हैं कंक्लूजन पर। कंक्लूजन यानी कि वो पड़ाव जहां पर हमने अभी तक इस समरी से जो कुछ भी सीखा उसकी लर्निंग एसेंस रूप में सीखेंगे, रिवाइज करेंगे। तो one up on the wall street आपको स्टॉक बिजनेस पर नॉलेज ऑफर करती है, जो इस बुक के ऑथर Peter Lynch अपने रीडर्स के साथ शेयर कर रहे हैं। वो खुद एक इन्वेस्टमेंट एक्सपर्ट हैं। ये समरी एक्सपर्ट्स के साथ साथ नए लोगों के लिए भी बड़े काम की है। आपने इसमें लिंच के एक्सपीरियंस और सजेशन के बारे में जाना, जो आपको राइट कंपनी में राइट इन्वेस्टमेंट करने में हेल्प करेगी। इसे जानने के बाद आप कंपनियों को अलग-अलग कैटेगरी में रख पाएंगे और यह भी पता लगा पाएंगे कि कौन सी इन्वेस्टमेंट आपके लिए सही होगी और कौन सी नहीं। इसमें आपको सारे रिस्क फैक्टर के बारे में भी बताया गया है, ताकि आप कोई ऐसा डिसीजन न लें जो आपको किसी बड़े नुकसान में फंसा दे। इसके साथ ही आपको इसमें अपनी पर्सनल फाइनेंशियल स्टेटस पर बेस्ड बेस्ट एडवाइस भी मिली। आपने स्टेप बाय स्टेप सारी डिटेल्स भी समझी। और अब मेरा ये पूछना कि ये बुक समरी आपको कैसी लगी, ना, ऐसा सवाल पूछ करके मैं इसे वेस्ट नहीं करूंगा, बल्कि मैं आपसे यही कहूंगा कि जो भी पॉइंट आपको इस बुक समरी में से पसंद आया हो, जो भी लर्निंग आपको सबसे अच्छी लगी हो, उसे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। साथ ही हमें आप ये भी सजेस्ट कर सकते हैं कि नेक्स्ट बुक समरी आप कौन सी सुनना चाहेंगे। बहुत जल्द एक नई बुक समरी के साथ फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक रखिए अपना बेहतर ख्याल।